वही उन्होंने एक धारणा तैयार कर रखी है कि आप हमारे फ्रेम में आ जाओ तभी आप हिंदू हो, नहीं तो आप हिंदू नहीं हो। हिंदू धर्मशास्त्र को मानो चाहे मत मानो, बस हमारी शरण में आ जाओ, हमारा जयकार बोलो, हम आपको बहुत बड़ा हिंदू घोषित कर देंगे। जब हमने कांग्रेस को फटकारा है, जब हमने भरे मंच से कांग्रेस के मुख्यमंत्री को डांट करके भगाया है और वो बाकायदा लिटरली भागा है, वो वीडियो क्यों नहीं दिखाते हो? वो भी साथ में दिखा दो। एक तरफ हम narendra modi को फटकार रहे हैं, एक तरफ मनमोहन सिंह को भी हमने फटकारा था कि अभी हम जब तक गौ हत्या बंद नहीं होती है तब तक भगवान के सामने खड़े होने लायक नहीं है। तो भगवान जल्दी से हमको बल प्रदान करो, हम कुछ ऐसा करें जिससे ये कार्य हो जाए, तो हम आपके सामने आके आपके चरणों में माथा नवाएं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं उत्तराखंड तक और मैं हूं आपके साथ सरिता तिवारी। इस वक्त यहां पर हमारे साथ मौजूद हैं शंकराचार्य अविमुक्तेश्वारनंद जी। उनसे हम बातचीत करेंगे उत्तराखंड के कुछ मुद्दों को लेकर। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है गुरुजी आपका उत्तराखंड तक पर।
नारायण नारायण।
आ, सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगी, एक अनोखा काम आपने शुरू किया है उत्तराखंड में, चार धाम शीतकालीन यात्रा का। तो आ, किस तरह से विचार आया आपके मन में ये सब करने का और इसके पीछे का क्या ध्येय है? और हम सुन रहे हैं कि जितने भी धाम हैं, चार धाम के साथ साथ वहाँ पर महोत्सव होने वाला है।
देखिए, जो हमारे देवता होते हैं उनकी पूजा कभी भी रुकती नहीं है, उनका दर्शन कभी रुकता नहीं है। और जब पूजा और दर्शन नहीं रुकता है तो स्वाभाविक है जो ये करेगा उसको पुण्य भी नहीं रुकेगा। हमने देखा कि हमारे उत्तराखंड में एक बड़ा भ्रम फैल गया है। क्या भ्रम है कि लोगों को ये बता दिया जाता है कि अब पट बंद हो गए, अब छः महीने बाद खुलेंगे। तो छः महीने क्या भगवान बिना पूजा के रहेंगे, बिना किसी के दर्शन के रहेंगे? तो ये हमको बहुत बात सालती थी। हमने कई बार लोगों से अनुरोध किया कि भाई ये सब बातें स्पष्ट करो, लेकिन क्या होता था कि मीडिया के द्वारा पट बंद होने का जो समाचार है बहुत प्रमुखता से दिखाया जाता है और फिर पट खुलने का समाचार भी उसी तरह से। तो उसके कारण लोगों के मन में ये गलत छवि अंकित हो गई थी। तो हमने सोचा कि स्वयं आगे बढ़ करके इस छवि को समाप्त करना चाहिए। सच बात यह है कि हमारे जो उत्तराखंड के चार धाम हैं उनमें निरंतर पूरे वर्ष पूजा होती है। हाँ, इतना ज़रूर है कि जिस स्थान में गर्मी तक हम पहुंच जाते हैं, जब ठंडी का दिन आता है, शीतकाल आता है, तो वहाँ पर थोड़ा दुरूह हो जाता है, तो वहाँ से हट करके नीचे दूसरे स्थान बने हैं देवताओं के, वहाँ पर आ जाते हैं और वहाँ पर नियमित रूप से पूजा अर्चना होती रहे, यात्रा होती रहती है। तो यात्रा तो पूरे वर्ष होती है, लेकिन लोगों के मन में धारणा हो गई कि छः महीने ही होती है, तो हमने सोचा कि इसको हम स्वयं आगे बढ़ करके तोड़ें, तो वो तोड़ा गया। अब बहुत सारे लोग उन्मुख हो रहे हैं फिर से।
तो थोड़ा सा इसका इतिहास जानना चाहूँगी, ऐसा ये पहली बार हो रहा है या कितने सालों बाद हो रहा है, क्या है?
नहीं, हमने ये बात वहाँ भी स्पष्ट की थी। लोगों ने हमसे पूछा कि ये आप नई परंपरा शुरू कर रहे हैं, हमने कहा ना, बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, ये तो हमारे पूर्वजों की स्थापित परंपरा है और इसीलिए चारों जो हमारे धाम हैं उनके शीतकालीन पूजा स्थान बने हुए हैं। देखिए, जैसे यमुनोत्री जी का पूजा स्थान जो है वो शीत यमुनोत्री खरसाली में है, गंगोत्री जी का पूजा स्थान शीतकाल में मुखवा में है, इसी तरह से केदारनाथ जी का ऊखी मठ में और बद्रीनाथ जी का जोशी मठ में।
पांडुकेश्वर के सहित। तो ये ये हमारे यहाँ पूर्वजों ने बना रखा है। सुखी मठ, मुखी मठ, ऊखी मठ और जोशी मठ, ये चार हमारे मठ हैं, पुराने समय से बने हुए हैं कि शीतकाल में यहाँ पूजा होगी और लोग दर्शन करेंगे, यात्रा करेंगे।
जोशीमठ से याद आता है, जोशीमठ में पीछे हम देख रहे थे कि काफ़ी धंस रहा था, आपको भी हमने वहाँ पर जाते देखा, आप भी अपनी आवाज़ वहाँ पर उठा रहे थे। तो फिलहाल जोशीमठ को लेकर, स्थिति को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे? कोई चिंता या आ, क्या तरह की स्थिति अभी?
देखिए, जोशीमठ में तो बड़ी परिस्थिति विपरीत हो गई थी, लोग बहुत घबराए हुए थे और उस समय हम लोगों ने बहुत सारी एजेंसियों से, यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट से भी गुहार लगाई थी कि कुछ इसमें डायरेक्शन करिए ताकि कुछ हो। लेकिन बहुत सारे विशेषज्ञ गए, चीज़ें हुई, लेकिन कोई ऐसा धरती पर, धरातल पर कार्य बचाव के लिए होता हुआ दिखाई नहीं दिया। उस समय जब हम लोगों ने देखा कि अब कोई बचाने वाला नहीं है, तो हारे को हरिनाम, तो हम लोगों ने सोचा कि देवताओं की आराधना करते हैं। तो जोशी मठ में जो हमारा नरसिंह मंदिर परिसर है, वहाँ पर हम लोगों ने ज्योतिषियों से प्रश्न किए, फिर उनके द्वारा बताए गए अनुष्ठानों का अनुष्ठान किया। बासठ दिन लगा और भगवत कृपा से उसी बीच में जो भी कुछ हुआ हो, देवताओं की जो भी कृपा हुई हो, हम नहीं उसको स्पष्ट कह सकते, लेकिन सब चीज़ें जहाँ की तहाँ रुक गईं और लोगों के मन में जो भय था वो फिलहाल तो निकल गया है। लेकिन अभी तक कोई बड़ा उपाय वहाँ की सुरक्षा के लिए किया गया हो, ऐसी जानकारी में हम लोगों के नहीं है। इसलिए समस्या बनी तो है, लेकिन फिलहाल लोगों का जीवन सामान्य हो चुका है।
और दूसरा हम देखते हैं कि आप गाय माता के लिए काफ़ी आवाज़ उठाते रहते हैं। यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि दिल्ली में आप संगोष्ठी में आए हुए हैं। तो भारत में गाय माँ की जो स्थिति है गौ माता की, तो उसको लेकर क्या कहना चाहेंगे और क्या कहना चाहेंगे सरकार को इससे लेकर?
देखिए, हमारे यहाँ हमारे पूर्वजों ने वस्तुओं में विशिष्ट शक्तियों की पहचान की थी और इसीलिए उन्होंने, जैसे गंगा की धारा निकलती है तो गंगा की धारा को केवल पानी की धारा नहीं माना था उन्होंने, उससे बढ़ करके उसको गंगा माँ कहा था, यमुना माँ कहा था। इसी तरह से जैसे हमारा गुरु होता है, वो मनुष्य शरीर में होता है, लेकिन हम उसको गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा कह करके उसको मनुष्य नहीं मानते। इसी तरह से हमारी जो गाय है, पशु, शरीर उसका पशु जैसा है, लेकिन हमारे किसी पूर्वज ने गाय को पशु नहीं माना और आज हमारे कानून के अनुसार गाय एक पशु है, तो उसको पशु की श्रेणी में जो डाल दिया गया है, इसी कारण से उसकी ये समस्या हो रही है। तो यही इसीलिए हम लोग ये चाहते हैं कि वो पशु होकर के भी पशु नहीं है। जैसे राम जो है वो मनुष्य शरीर धारण करके भी मनुष्य नहीं थे, उसी तरह से गाय जो है वो पशु होकर के भी पशु नहीं है, पशु से ऊंची है और उसका एक अपना दर्जा है। वेदों ने उसको विश्व माता कहा है। तो हम चाहते हैं कि हमारा देश राष्ट्रमाता के रूप में उसको सम्मान दे और उसकी जो हत्या हो रही है उसको रोक करके उसको अभय प्रदान करे।
तो इतने देश में हम देखते हैं इतनी हत्याएं हो रही हैं गौ माता की, और कहीं ना कहीं वो असहनीय हो जाता है कई बार कि नहीं होना चाहिए ऐसा। तो आपको लगता है कि देश में ये चीज़ें रुक पाएंगी? क्योंकि इतनी बार इस चीज़ को रोकने की मांग उठती रही है, अलग-अलग लोगों ने मांग उठाई है, आप भी हमेशा से हर मंच से चीज़ों को कहते आए हैं, तो आपको लगता है इतना ये आसान हो पाएगा देश में सब रोकना?
देखिए, आसान होगा ये हम नहीं कह रहे हैं, लेकिन नहीं होगा ऐसा हम नहीं मानते। हम ये मानते हैं कि कितना भी कठिन कार्य हो, निरंतर अगर व्यक्ति प्रयास करे तो एक न एक दिन तो सफल होता ही है। 500 साल तक हम लोग राम जन्मभूमि के लिए लड़ रहे थे, 500 वर्ष, 500 वर्ष लगा, लेकिन आज आज हो गया ना। तो इसलिए कभी-कभी चीज़ें देर में होती हैं, लेकिन होती हैं अगर लगा रहे व्यक्ति तो तो होगा। गाय की जो प्रतिष्ठा प्राचीन काल में हमारे देश में थी वो पुनः प्रतिष्ठित होगी उसी पद पर।
हम आपको सुन रहे थे कि आप कह रहे थे कि राम को कौन लाया, आप किसी इंटरव्यू में आपको हमारे यहाँ पे, तो आपने बता रहे थे कि मतलब गाय से राम जी आए हैं, तो आपने ये भी कहा कि जब तक गौ हत्या नहीं रुकेगी आप ayodhya नहीं जाएंगे। तो तो ये तो बहुत वक्त लग सकता है, फिर फिर ayodhya आप कब जाएंगे?
नहीं, ayodhya जाने के बारे में हमने नहीं कहा। हमने कहा हम रामलला के सामने कैसे खड़े होंगे, किस मुंह से खड़े होंगे, व्यक्ति के रूप में भी और एक आचार्य के रूप में भी। हमारे अपने दायित्व हैं, हमारी जवाबदेही है। तो हम जब भगवान के सामने जाएंगे तो भगवान पूछेंगे ना कि क्या करके आए हो, हमको हमारे सामने आके खड़े हो के बड़ा भक्त बन रहे हो, क्या करके आए हो? गाय मर रही है जिसके लिए हमने अवतार धारण किया है, उसको तो बचाया नहीं है, आकर के हमारी पूजा हम हमको बड़ी भक्ति दिखा रहे हो, ये जो है बगला भक्ति है, हम इसको स्वीकार नहीं करते, तब हम क्या करेंगे? तो इसीलिए हमारे मन में ये बात आई कि अभी हम जब तक गौ हत्या बंद नहीं होती है तब तक भगवान के सामने खड़े होने लायक नहीं है। तो भगवान जल्दी से हमको बल प्रदान करो, हम कुछ ऐसा करें जिससे ये कार्य हो जाए, तो हम आपके सामने आके आपके चरणों में माथा नवाएं।
एक आखिरी सवाल केदारनाथ से जुड़ा हुआ है। केदारनाथ में अक्सर आप देखते हैं कि वहाँ पे लोग जाते हैं, रील बनाते हैं, हालांकि वो आस्था का एक केंद्र है, गर्भगृह की फ़ोटो वहाँ पे क्लिक करते हैं अंदर जाके, जो कि मना है वहाँ पर। तो इस तरह की चीज़ें वहाँ पर होती हैं। तो इस सब को लेकर आप क्या सोचते हैं कि एक आस्था के केंद्र में इस तरह से एक पिकनिक स्पॉट जो बन रहा है, वहाँ पर रील्स बन रही हैं, ये सब ठीक है या इसको रोक देना चाहिए?
नहीं, ऐसा है, असल में क्या हो रहा है कि अपने घर से कोई भी व्यक्ति दो कारणों से निकलता है, एक तो तीर्थ यात्रा के लिए और दूसरे आ, मन बदलने के लिए। तो जो तीर्थ यात्री होता है वो चाहता है कि हम तीर्थ में जाएं तो परम पवित्र भावना से जाएं, कष्ट सहते हुए जाएं और भगवान के सामने हमारे पाप नष्ट हो जाएं। और जो आमोद प्रमोद के लिए निकलता है, मन बदलने के लिए निकलता है, वो घर में रहते रहते उब जाता है, सोचता है किसी नई जगह पे चलते हैं, आनंद करेंगे, तो वो मन बदलने के लिए जाता है। तो दोनों यात्राएं अलग अलग हैं, इसीलिए एक का नाम है तीर्थ यात्रा, दूसरे का नाम है पर्यटन।
तो हम ये चाहते हैं, आज क्या हो गया है कि दोनों को एक जगह एक डेस्टिनेशन दे दिया गया है, तो इसी कारण से दोनों चीज़ें मिल जा रही हैं। अब तीर्थ यात्रा भी प्रभावित हो जा रही है और पर्यटन भी का भी पूरा वो आनंद नहीं मिल रहा है जो उनको मिल सकता था। तो ऐसी स्थिति में हम ये चाहते हैं कि पर्यटन स्थल अलग विकसित किए जाने चाहिए और तीर्थ यात्रा हमारे यहाँ जो परंपरा से चली आ रही है वो अलग होनी चाहिए। तो केदारनाथ जी का जो स्थान है वो तीर्थ यात्रा का स्थान है, वहाँ पर पवित्र भावना वाले लोगों को जाना चाहिए और जो पर्यटन वाले हैं उनको और भी अनेक ऐसे स्थान हैं वहाँ जा सकते हैं वो लोग।
बहुत बहुत शुक्रिया जी।
जैसे हमारे जोशी मठ में जो जोशी मठ आता है वो तीर्थ यात्रा के लिए आता है, जो औली चला जाता है।
दो मतलब नहीं रहते हैं।
हाँ, तो वहाँ ठीक है, मतलब बीच में पंद्रह किलोमीटर तेरह किलोमीटर की दूरी है और दोनों आते तो हैं लेकिन फिर दोनों अलग अलग हो जाते हैं।
अच्छा, केदारनाथ में काफ़ी मतलब विवाद रहा अभी जो यात्रा रही है, कई सारी, एक नहीं मतलब कई सारी रील्स यहाँ पर सामने आई हैं, गर्भगृह की फ़ोटोज़ आ रही हैं, इसको लेकर काफ़ी मतलब आलोचना भी लोग करते रहे हैं। हालांकि इसको रोक दिया है, वहाँ पे नियम बना दिया कि भाई ऐसा नहीं करना, लेकिन उसके बाद भी लोग करते हैं। तो ये
देखिए, समस्या यह है ना कि पहले जो वहाँ के व्यवस्था संबंधी लोग हैं वही इसको बढ़ावा देते हैं। वो तो क्या हुआ कि वो जो सोना लगाया है, सोना दो सौ अट्ठाईस किलो लगा रहे हैं, इतना लगा रहे हैं, ये सब कहा और बाद में वो सब पीतल निकल गया, तो उसकी रील बाहर आ गई, तब रोक लगा दी। तो हमारे ऊपर आक्षेप आ रहा है इसलिए रोक लगा रहे हैं। केदारनाथ धाम की पवित्रता बनी रहे इसके लिए अगर रोक लगाई जाती तो ज़्यादा कारगर होती। अपनी गलती को छुपाने के लिए अगर आप कोई ऐसी रोक लगाएंगे तो उतनी कारगर नहीं होगी।
वहाँ की व्यवस्था को लेके आप क्या कहेंगे, क्योंकि प्रतिबंधित है वहाँ पे फ़ोटो लेना, ये करना वो करना, सब वहाँ पे लिखा हुआ है बड़ा बड़ा, फिर भी वो चीज़ें हो रही हैं, तो आप मैनेजमेंट को लेके कहेंगे, किसकी गलती कहेंगे इसे आप?
देखिए देखिए अगर कहीं पर कोई परिसर है और वहाँ कुछ अव्यवस्था हो रही है और व्यवस्था समिति है तो कौन जिम्मेदार होगा? या तो कोई व्यवस्था समिति ना होती तब तो हम लोग खोजते कि भाई कौन जिम्मेदार है, लेकिन एक व्यवस्था समिति है और अव्यवस्था हो रही है, इसका मतलब है कि समिति जिम्मेदार है।
गुरुजी, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 22 तारीख को pran prithstha के कार्यक्रम की तैयारियां यहाँ पर चल रही हैं। अगर हम पहले उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में जो अखाड़ा परिषद से रविंद्र पुरी जी महाराज हैं, उनका ये कहना है आपको लेकर कि आपको जो है ayodhya जाना चाहिए, वो लोग भी जा रहे हैं, तो उनको आप क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, जाना क्यों नहीं चाहिए, सबको जाना चाहिए। ayodhya तो हमारा तीर्थ स्थान है, हम किसी को कैसे मना करते हैं। और हमने भी कहा अभी आपसे बातचीत करते समय कि ayodhya तो हमारा तीर्थ क्षेत्र है, पुरी है हमारी सात पुरियों में से पहली ayodhya मथुरा माया, तो ऐसी स्थिति में वहाँ जा, ना जाने का कोई सवाल नहीं है। जहाँ तक ये ram mandir की प्रतिष्ठा वाला जो मामला है, तो प्रतिष्ठा तब हो सकती है जब मंदिर पूरा निर्मित हो जाए। हम शास्त्र पढ़ते रहते हैं, इसीलिए हमको शास्त्र की जानकारी है। और रविंद्रपुरी जी महाराज को भी अगर ध्यान दिलाया जाएगा तो उनको भी ध्यान आ जाएगा। इतनी सी बात है। उनको ध्यान नहीं है, वो समझ रहे हैं कि हम किसी राजनीतिक, जैसा कि प्रचार कर दिया जाता है कि किसी राजनीतिक कारण से किसी पार्टी विशेष के द्वारा प्रायोजित होकर के कोई विरोध कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। हम हमको कि अभी किसी पार्टी में दम नहीं है कि हमको प्रायोजित कर दे।
हाँ, मतलब कि हम देख रहे हैं कि पुरानी पुरानी जी
हम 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 जो हम जो अपने विवेक से धर्मशास्त्र के अनुसार बात होती है वो कहते हैं।
हम देख रहे हैं कि पुरानी पुरानी वीडियोस वायरल अब हो रही हैं जाकर आपसे जुड़ी हुई, तो ये वो पुराना कोई कंटेंट अब वायरल होना, इसको लेके क्या कहेंगे?
नहीं नहीं, वो चीज़ें जो रहती हैं वो वायरल हों, क्या दिक्कत है, लेकिन एक पक्ष में क्यों कर रहे हो? जब हमने कांग्रेस को फटकारा है, जब हमने भरे मंच से कांग्रेस के मुख्यमंत्री को डांट करके भगाया है और वो बाकायदा लिटरली भागा है, वो वीडियो क्यों नहीं दिखाते हो? वो भी साथ में दिखा दो। एक तरफ हम narendra modi को फटकार रहे हैं, एक तरफ मनमोहन सिंह को भी हमने फटकारा था, एक तरफ हमने आप अपने ही उत्तराखंड के मुख्यमंत्री विजय बहुगुणा जी प्रयाग में मंच से भागे थे, भाग करके अपने सुरक्षा वालों की गाड़ी में घुस गए थे हड़बड़ी में, वो भी तो एक दृश्य था, उस, उसको क्यों नहीं आप निकाल के दिखाते हो? वो भी वो भी रिकॉर्डेड है, हजारों पब्लिक के सामने हुआ था। हमने दो गलत चीज़ पर सबको फटकारा, हमने ये नहीं देखा कि कौन अपना है कौन पराया है। क्यों? क्योंकि जो सही करे वही अपना होता है, गलत करने वाला कभी भी पराया ही होता है, चाहे भले ही उससे हमारा कोई रिश्ता हो।
अब ये जो जैसे कार्यक्रम का जो भी लोग विरोध कर रहे हैं, तो इसे ऐसे जोड़ के देखा जा रहा है कि जो ये विरोध कर रहे हैं वो हिंदू विरोधी हैं, मोदी विरोधी हैं, इस तरह का परसेप्शन बनाया जा रहा है।
हाँ, माने वही वही उन्होंने एक धारणा तैयार कर रखी है कि आप हमारे फ्रेम में आ जाओ तभी आप हिंदू हो, नहीं तो आप हिंदू नहीं हो। हिंदू धर्मशास्त्र को मानो चाहे मत मानो, बस हमारी शरण में आ जाओ, हमारा जयकार बोलो, हम आपको बहुत बड़ा हिंदू घोषित कर देंगे। तो भैया वो वाले हिंदू हम नहीं हैं, हम तो धर्मशास्त्र के अनुसार अपने जीवन को चलाते हैं, तब अपने को छोटा सा हिंदू कहने की हिम्मत करते हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद उत्तराखंड तक को समय देने के लिए, बातचीत करने के लिए। जय नारायण। तो ये थे हमारे साथ शंकराचार्य अविमुक्तेश्वारनंद जी, जिनसे हमने उत्तराखंड के तमाम मुद्दों पर बातचीत की, साथ ही साथ हमने ram mandir को लेकर भी उनसे उनकी प्रतिक्रिया जानी। मैं सरिता तिवारी, कैमरा पर्सन सिद्धार्थ के साथ, उत्तराखंड तक, दिल्ली।